गुमत तेड़ा घरी आओ सा आओ मारा प्यारा आग जान दे ओखेल तेड़ा घर आओ जी आओ मारा प्यारा आग जान दे कोई खेत्र ऐसा नहीं है कि जिसमें भारत घर्व न कर सकें कि उनकी बेटियों ने उसमें योगदान नहीं दिया है साहस का हो सेवा का हो संस्कृति का हो creative activity हो हर चीज में सराज तो सिर्ध धन्यवाद देने आई हो कि RPWD Act 2016 2016 में मिल गया फिर Accessible India campaign मिला और अब new education policy new education policy हम सब के बहुत फेवर में है मैं जहाज लेके सारे दुनिया गूमी हूँ और जब भी मैं चाइना पाकिस्तान और या कूई ऐसे देश जाती हूँ जहाँ हमारे से अच्छे टर्म्स में नहीं है मैं आपने अंदर के अंखों से मैं आपको जरूर देख सकती हूँ सर् हमारे इंडिया डिसेबल पीपल के लिए और भी एकसिसिबल बने अपने बहुत सब किया है इंडिया के लिए आपने एकसिसिबल इंडिया कैंपेंग किया है सुगम भारत कैंपेंग और बहुत अच्छा लगा है सर् एंपावर्मेंट की बत्यपात करते हैं, अपने देखा होगा हम प्रदानमंत्री आवासी उजना कर ले हैं, इतने कम समय में दो करोड परिवार को अपना पक्का कर मिलना अपने बड़ी बात है, और एक घर की किमत लाखों में है आज कर, यह एक प्रगारजे, दो करोड मेरी हम आता है, लगपती बनी है, हम चाहते हैं कि परिवार में भी, डिसिजन मेकिंग में उसका हिस्सा होना शए है, यह हिस्सा दम आता है, जब एकॉनोमिकल एमपावर्मेंट होता है, उसका भी पजूद बनता है, और तब जाकर के निर्णे भी बड़े हिल्दी होते हैं, प इसके लिए आपको तहे हैं देवाज़ जी, मैं दांस से सिखाना जाती हूँ, और दांस लाज को नर जाती हूँ, आपका जास्काना हूँ रोच्छं करूंगी, साभाज! तो प्रवाच्छ को पड़ाने के लिए आप जो फैसल्टी उन लोकुन को पड़ाने के लिए आप जो फैसलिटी उन लोकुन को जो इन्प्लिमेंट कर रहा है उसके लिए हम आम बरी ग्रेटफुल तो यू सर्थ 15 साल की थी तब से पड़ा रही थी और आज मेरे 35 साल पूरे हो गए है इस लक्ष को चलाते हुए मैं बहुत खुश हूँ कि आप लोगों ने मेरे काम को अपने अपने नजरों में लाया इसके लिए मैं बहुत दनिवाद करती हूँ सर मैं ऐसा समझती हूँ कि अब हमारे देश को टेकनोलोजी लीडर्शिप इस्टाबलिश करनी पड़े ही सर आपने जो बजट निकाला मुझे इसमें एक बहुत खुशी लगी कि क्लाउड और एज इंफ्रस्ट्रक्चर को आपने इंफ्रस्ट्रक्चर बनाया है और मुझ सब जीवन में समाज के लिए देश के लिए कुछन कुछ करना और उसके पिछे एक सेवाभाव तो है ही है परन्तु मैं देख रहा हूँ कि इनोवेशन भी है सब का साथ सब का विकास सब का विस्वास तेकि इस आजादे क्या मुरुत पहुंस हो मैं मैं जो लगा रहा का प्रयास कि या कारण है कि हम पीछे रहे हैं दुनिया में पीछे रहने का कोई कारण नहीं है हमारे पास सामर्त है और इसमें सब का प्रयास बहुत आवश्यक है करतव्य भाव जगाना बहुत आवश्यक है